पाजवादी पाटी में जारी विवादों पर आज मुलायम संग यादाव सामने आते ही सब कुछ ठीके का संदेश दिया पाटी दफ्तर से इस बात का अलान किया कि पाटी में कोई विवाद नहीं है अखलेश और सिपाल में भी कोई विवाद नहीं है ना ही राम गोपाल को लेकर कहीं कोई विवाद है इस बीच मुलायम ने फिर दोहराया कि उन्की बात मुख्य मंतरी अखलेश नहीं काटेंगे और इसके साथ ही मुलायम ने ये भी अयलां किया कि बरخास मंतरी गायितरी प्रजापती को फिर से मंतरी बनाया जाएगा यानि कि शुपाल यादव की बातों को भी ध्यान में रखा गया है अखलेश यादव का क्या कुछ स्टैंड होगा इस पे यह देखने वाली बात होगी क्योंकि यहां पर मुलायन ने ये कहा है कि अखलेश उनकी बातों को नहीं काटेंगे क्या वाकई ऐसा होगा या खलेश यादव का जरुख अक्तियार उन्होंने कर रखा था वो वैसे ही रहेगा हाट कि अनल रीधा होगी यादव और ना नहीं क्योंकि अनल आप यहां थे रहे रहेख आए आपको साग्ल यादवास इस तो को नहीं क्या थे पार दिए किने अखला ने रहे होरेख ऑगा ये ये कि नियुक्त दो, इस मुझदा नेयुक्राण।